ईद पर 18 पोते पोतियों के साथ दिखे यूएई के राष्ट्रपति। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं UAE KHABAR. देखिए, गुरुवार 11 अप्रैल को भारत में ईद मनाई जा रही है, यानी कि आज, और इससे ठीक एक दिन पहले यानी कि बुधवार 10 अप्रैल को सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात जैसे मध्य पूर्व के इस्लामिक देशों ने ईद की खुशियां मनाई है। देखिए, ईद के मौके पर यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर की है जिसमें वो अपने पोते पोतियों के साथ दिख रहे हैं। देखिए, तस्वीर इसलिए भी खास है क्योंकि इसमें यूएई के शेख अपने सभी 18 पोते पोतियों के साथ दिख रहे हैं। तस्वीर शेयर करते हुए अल नहयान ने लिखा कि ईद उल फितर मना रहे हैं और परिवार, दोस्तों और करीबियों के साथ कीमती वक्त बिता रहे हैं। सभी लोगों को मेरी शुभकामनाएं। इस तरह के अवसर अल्लाह की नेमत है और यह एक ऐसा वक्त है जिसका आनंद उठाया जाना चाहिए। देखिए, यूएई के राष्ट्रपति ने जो तस्वीर शेयर की है उसमें वो अपने 18 पोते पोतियों से घिरे बैठे हुए दिख रहे हैं। तस्वीर में उनकी तीन पोतियां हिजाब पहने दिख रही हैं और बाकी पोतियां रंग बिरंगी अरबी परिधान में नजर आ रही हैं। वहीं शेख नहयान पोते पोतियों के बीच बैठे मुस्कुराते नजर आ रहे हैं। उन्होंने अपनी सबसे छोटी पोती को गोद में उठा रखा है जो गुलाबी रंग की ड्रेस में काफ़ी क्यूट दिख रही है। बता दें कि यूएई के राष्ट्रपति ईद के मौके पर पहले भी पोते पोतियों के साथ अपनी तस्वीरें शेयर करते आए हैं। पिछले साल भी उन्होंने ऐसा ही एक तस्वीर शेयर किया था जिसमें वो अपने पोते पोतियों के बीच बैठकर उन लोगों को लाड करते हुए नजर आ रहे थे। तब उनकी गोद में उनका सबसे छोटा पोता था जो प्यार से उनके चेहरे पर हाथ फेरता हुआ दिखाई दे रहा था। इससे पहले साल 2022 में ईद के मौके पर यूएई के राष्ट्रपति ने जो तस्वीर शेयर की थी उसमें वो अपनी कुछ पोते पोतियों के साथ अपने महल में सफ़ेद सीढ़ियों पर बैठे मुस्कुरा रहे थे। शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान की शादी 1981 में शेख सलमा बिंत हमदान बिन मोहम्मद अल नहयान से हुई थी। राष्ट्रपति के नौ बच्चे हैं जिसमें चार बेटे हैं और पांच बेटियां हैं, जिनमें से उनके 18 पोते पोतियां हैं। बता दें कि उन्होंने ईद की बधाई दी है। ऐसे में आपको यूएई में फ़िलहाल क्या हो रहा है वो कुछ जान लेने की ज़रूरत है। आपको बता दें कि Parking की टाइमिंग जो है वो हमने आपको बता दी है। दुबई, शारजाह और हर एक जगह पर Parking की टाइम फ्री Parking दी जा रही है और इसके लिए भी प्रॉपर टाइम है जिसके बारे में घोषणा की गई है। वहीं दुबई मेट्रो और ट्राम जो है इनकी भी टाइमिंग अलग से घोषित की गई है, इस पर भी आप लोगों को ध्यान रखना है। वहीं इसके अलावा बता दें कि दुबई में जितने भी पार्क है वो भी एक प्रॉपर टाइम पर ही खुलेंगे, तो उसका भी टाइम ने हमने आपको बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाके उन वीडियो को देख सकते हैं।
फिलहाल यूएई में अभी आनंद का समय है, ऐसे में कई सारे इवेंट्स हैं। हमने आपको बताया है कि जू भी जा सकते हैं, आपको वहाँ पर फ्री एंट्री मिलेगी अगर आप प्रॉपर टाइम पर आठ से नौ बजे के बीच में जाते हैं तो। तो अभी फ़िलहाल बहुत कुछ यूएई में दिख रहा है क्योंकि एक लंबी छुट्टी कामगारों को दी गई है और वहाँ पे जितने भी लोग हैं वो फ़िलहाल ईद की छुट्टियाँ मना रहे हैं। ऐसे में घूमने फिरने का वक्त है, तो आप यूएई में घूमने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं, कहीं भी जाकर घूम सकते हैं। तो ये थी तमाम जानकारी, बने रहिए ऐसी खबरों के लिए UAE KHABAR पर। यूएई में अगर मनाना चाहते हैं ईद उल फित्र तो तीन दिनों के लिए फ्री एंट्री मिलेगी आपको, वो भी जू में। क्या है पूरी खबर, चलिए बताते हैं। तो नमस्कार, स्वागत है आपका UAE KHABAR पर। देखिए, यहाँ उन सभी माता-पिता के लिए अच्छी खबर है जो बच्चों को ईद उल फित्र की छुट्टियों में बिजी रखना चाहते हैं। देखिए, छोटे बच्चों और उनके दोस्तों के साथ एमिरेट्स पार्क, चिड़ियाघर और रिजॉर्ट में जाएं और निःशुल्क एंट्री का आनंद ले सकते हैं। ईद के पहले तीन दिनों के लिए हर कोई अमीरात पार्क चिड़ियाघर में फ्री एंट्री लेकर घूम सकता है। एक छोटी सी शर्त लेकिन यहाँ पे रखी गई है। बता दें कि फ्री एंट्री केवल सुबह आठ से नौ बजे के बीच ही है, इसीलिए सुनिश्चित करें कि आप वहाँ अच्छे से हैं और जल्दी पहुँचे। यदि आप सुबह नौ बजे के बाद वहाँ जा रहे हैं तो प्रति व्यक्ति आपको बावन दशमलव पाँच जीरो दिरहम का नियमित प्रवेश एंट्री शुल्क जो है वो देना पड़ेगा। वहीं बड़े बच्चों के लिए अधिक साहसिक एक्टिविटीज़ हैं जैसे जिप लाइनिंग, पशु इंटरैक्टिव सेशन, शैक्षिक संरक्षण, एनवायरनमेंट, मधुमक्खी गतिविधियां और भी बहुत कुछ। वहीं अफ्रीकी ढोल वादक माहौल को और भी अच्छा बनाएंगे, जीवंत बनाएंगे। के साथ साथ आप पूरे दिन तनौरा डांस देख सकते हैं, हुला हुपिंग, गुब्बारा मोड़ना, जादू शो और भी बहुत कुछ देख सकते हैं। तो चिड़ियाघर में आपका इंतज़ार कौन कर रहा है? तो बता दें कि चिड़ियाघर में आपको ढाई सौ प्रजातियां और एक हज़ार एक सौ पच्चीस आकर्षक जानवर जो हैं वो शामिल है जो आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वहीं बड़े स्तनधारियों, पक्षियों, सरीसृप यानी कि सांप के लिए भी जलीय जीवन तक ये सभी चीज़ें आपको वहाँ देखने को मिलेगी। आप जिराफ के साथ बेकरी, बड़ी बिल्लियों के साथ दोपहर का भोजन और राजसी हाथियों के साथ रात का खाना खा सकते हैं। ये ईद की छुट्टियों में अमीरात पार्क चिड़ियाघर में सबसे रोमांचक घटनाओं में से एक है जहां पर आपको फ्री एंट्री मिलेगी। वहीं आपको बता दें इसके अलावा कि दुबई नगर पालिका ने ईद उल फितर की छुट्टी के दौरान अमीरात में पार्क संचालन की टाइमिंग की घोषणा की है। प्राधिकरण ने अमीरात में कुछ मनोरंजक सुविधाओं के लिए समय की घोषणा की है। बता दें कि जो आवासीय पार्क हैं और चौराहे जो हैं वो सुबह आठ बजे से बारह बजे तक खुले रहने वाले हैं। जो लोग लंबे वीकेंड के दौरान कुछ रोमांचक करने की तलाश में हैं वो बाइक से एंजॉय कर सकते हैं या पहाड़ या फिर लंबी पैदल यात्रा ट्रेल्स पर भी जा सकते हैं। ये सुबह छः बजे से शाम सात बजे तक खुले रहेंगे।
वहीं कुछ पार्क सुबह आठ बजे से रात ग्यारह बजे तक खुले रहने वाले हैं और ये पार्क है Zabeel park, Al Khor park, Mamzar park, Al Safa park, Mushrif park, राष्ट्रीय उद्यान, कुरानिक पार्क सुबह आठ बजे से दस बजे तक खुला रहेगा। मेरिकल केव और ग्लास हाउस सुबह नौ बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक खुला रहेगा। दुबई फ्रेम सुबह नौ बजे से लेकर रात नौ बजे तक संचालित होता रहेगा। तो ये तमाम जगह आप जा सकते हैं। फिलहाल जू जो है अमीरात में, वो आप जा सकते हैं। फ्री में आपको वहाँ पर एंट्री मिलेगी। प्रॉपर टाइम हमने बता दिया है, तो आप एंजॉय कर सकते हैं अपने फैमिली और अपने बच्चों के साथ। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए UAE KHABAR पर। भारत में बनेगा दुबई से भी आलीशान मस्जिद, बिना एसी के भी रहेगा ठंडा। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं UAE KHABAR. देखिए, देश भर में ईद का पर्व जो है हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। भारत में आज सुबह ईद की नमाज अदा होने के बाद सभी एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि राजस्थान के लोगों को जल्द ही एक बेहतरीन मस्जिद की सौगात मिलने वाली है, जो दुबई में स्थित आलीशान मस्जिद की तर्ज पर उससे भी बेहतर बनने जा रही है। देखिए, यह मस्जिद राजधानी जयपुर के नाहरी का नाका इलाके में बन रही है, जिसका नाम मदीना मस्जिद है, जो तैयार होने के बाद राजस्थान की खूबसूरती में चार चांद लगाएगी। यहाँ पर आपको कारीगरी और कलाकारी दोनों ही देखने को मिलेगी। इस मस्जिद का काम एक साल में पूरा हो जाएगा। देखिए, इस मस्जिद की सबसे खास बात तो ये है कि यहाँ कोई भी एसी नहीं लगाई जाएगी, लेकिन फिर भी यहाँ हवा आते रहेगी। दरअसल यहाँ हर मंजिल पर खिड़कियाँ छोड़ी गई हैं, जिसमें से लगातार हवा का आवागमन होता रहेगा। इतना ही नहीं, इसमें नमाज की जगह, बाथरूम और अन्य सुविधाएं भी विदेशी मस्जिदों की तरह ही डेवलप की जाएंगी। यहाँ एक बार में तेईस सौ लोग नमाज पढ़ सकेंगे। वहीं एनवायरनमेंट संरक्षण को ध्यान में रखते हुए यहाँ solar plant, water harvesting system भी लगाए जाएंगे, जिससे कि प्राकृतिक संसाधनों को ज़्यादा से ज़्यादा बचाया जा सके। यहाँ लाइब्रेरी और कंप्यूटर सेंटर भी बनाया जाएगा। देखिए, भारत में जिस तरीके से दुबई जैसा आलीशान मस्जिद बनाया जाएगा, वहीं हाल ही में यूएई में भी, यूएई के अबू धाबी में भी एक हिंदू मंदिर बनाई गई है, जिसका उद्घाटन 14 फरवरी को खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों किया गया था। बता दें कि अबू धाबी में बीपीएस हिंदू मंदिर ने एक नई उपयोगकर्ताओं के अनुकूल पूर्व रजिस्ट्रेशन बुकिंग प्रक्रिया शुरू की है। ऐसा बदलाव किया गया है ताकि मध्य पूर्व के पहले पारंपरिक मंदिर में आने वाले विजिटर्स को आसानी हो, सुविधा हो। और इसको लेकर कहा गया है कि क्योंकि आने वाले दिनों में कुछ हिंदू फेस्टिवल आ रहे हैं, ऐसे में मंदिर में काफ़ी भीड़ रहने वाली है, तो लोगों से कहा गया है कि पहले से प्री रजिस्ट्रेशन करा लें, उसके बाद ही मंदिर तक आएँ। ऐसे में आपको भी सुविधा होगी, लंबी लाइन से आप बचे रहेंगे। मैं बता दें कि अभी फ़िलहाल ईद की छुट्टी चल रही है यूएई में, ऐसे में जितने भी हिंदू लोग हैं यहाँ वहाँ पर और भी अन्य धर्म के भी लोग हैं, वो मंदिर में भारी संख्या में पहुँच रहे हैं। इसी को लेकर ये सुविधा जो है उन लोगों को दी जा रही है ताकि मंदिर में ज़्यादा भीड़ भाड़ ना हो, भीड़ भाड़ से बचा जा सके और आसानी से कार्य सुव्यवस्थित तरीके से किया जा सके। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रही ऐसी खबरों के लिए UAE KHABAR पर।